बॉलीवुड के मुनाफे के लिहाज से यह साल उतना अच्छा नहीं रहा। अगर कुछ एक फिल्मों को छोड़ दिया जाए तो बड़े कास्ट और बड़ी बजट के बावजूद भी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर ज़्यादा कमाल नहीं कर पाईं। और इस बार सबकी नज़र drishyam 2 पर गड़ी है, जो एक सस्पेंस थ्रिलर मूवी है। हालांकि क्रिटिक्स की ओर से drishyam 2 के लिए बहुत ही अच्छा रिस्पांस आ रहा है और जिनको दृश्यम अच्छी लगी थी उनको इस मूवी से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें भी हैं। बिना ज़्यादा दिमाग लगाए जो इस मूवी को देखना चाहेंगे उनके लिए यह मूवी बहुत ही मज़ेदार सस्पेंस और थ्रिलर होने वाली है। अगर डायरेक्टर और राइटर में किसी ने कमी ढूंढने की कोशिश की तो कहानी थोड़ा सा कमज़ोर लग सकती है, लेकिन स्टार्स की एक्टिंग के आगे यह कमी बिल्कुल भी नज़र नहीं आती है। तभी तो दर्शकों को यह मूवी बहुत पसंद आ रही है। और किसी अच्छी फिल्म का सीक्वल बनाना बहुत ही चैलेंजिंग होता है। जब एक सफल मूवी को आगे ले जाना होता है तब पता चलता है कि ऑडियंस फिल्मों के पात्रों से परिचित है, वे अपने दिमाग में कुछ खास बात रखकर सीक्वल को देखने आते हैं। सबसे बड़ी समस्या यह होती है कि किसी सीक्वल में पात्रों को एक सीमित दायरे में ही रखना होता है। पहले फिल्म में जो कैरेक्टर होते हैं हम उनसे अलग नहीं जा सकते और इस दायरे को ध्यान में रखकर कहानी लिखना एक कठिन कार्य होता है। यही कारण है कि दृश्यम के डायरेक्टर ने इस फिल्म के सीक्वल को बनाने के पक्ष में नहीं थे और वे पहले से ही इसके अच्छे स्क्रिप्ट के इंतज़ार में थे जो फिल्म के साथ न्याय कर सके। और सात साल बाद उन्हें इस फिल्म की सीक्वल की स्क्रिप्ट मिल ही गई। इस फिल्म में कहानी को बिल्डअप करने में थोड़ा ज़्यादा समय लिया गया है। कहानी सेकेंड हाफ से रोमांच, सस्पेंस और थ्रिलर पैदा करना शुरू कर देती है। इस फिल्म के आखिरी का एक घंटा इसकी जान होती है, जो क्लाइमेक्स को एक अलग ही लेवल पर ले जाती है। विजय को फिल्में देखने का बड़ा ही शौक होता है और वह अपने आप को बचाने के लिए इन फिल्मों का ही सहारा लेता है। इस बार भी विजय के इर्द गिर्द फिल्में ही घूमती हैं। स्क्रीन प्ले भी बढ़िया है, पर यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक भी है, जैसे फॉरेंसिक डिपार्टमेंट में सीसीटीवी का ना होना, विजय और फॉरेंसिक डिपार्टमेंट के वॉचमैन के दोस्त को नज़रअंदाज करना। विजय के परिवार के सोच को अच्छा दर्शाया गया है, उनके लिए सीन की बनावट अच्छे तरीके से की गई है। कुछ पारिवारिक दृश्य दिल को छू जाते हैं जो सस्पेंस और थ्रिल को मूवी में बनाए रखते हैं। जो विजय का परिवार महसूस करता है वही दर्शक भी महसूस करते हैं। कभी-कभी ऐसा लगता है कि इनका भंडा फूटने वाला है, पर सब कुछ संभल जाता है। कुछ दृश्यों में ऐसा सस्पेंस क्रिएट किया गया है कि दर्शकों को मज़ा ही आ जाता है और थिएटर में सीटियां बजने लगती हैं। फिल्म में हर बात को विस्तार से समझाया गया है। कुछ घटनाक्रम है जिस पर यकीन करना मुश्किल होता है।
फिल्म में मनोरंजन भी भरपूर है। सस्पेंस फिल्म को बांध कर रखता है। आखिरी के 20 मिनट आपको अपने सीट से उठने भी नहीं देंगे, यहाँ तक कि पलक भी झपकने नहीं देंगे। डायरेक्टर ने दृश्यों को गहराई के साथ पेश किया है। कुछ ऐसे शॉट्स भी हैं जो इस फिल्म को ऊंचाइयों पर ले जाते हैं। एक सीन में विजय से पूछताछ होती है और उसी के बगल वाले रूम में विजय की फैमिली को टॉर्चर किया जा रहा होता है। इस सीन में कैमरा एंगल मूवी में चार चांद लगा देता है। अजय देवगन विजय का किरदार बहुत अच्छे से निभाते हैं। उन्होंने दृश्य में जहां से विजय को छोड़ा था, इस फिल्म में उसको वहीं से पकड़ लेते हैं। तब्बू इसमें पुलिस ऑफिसर नहीं बल्कि एक मां के रोल में है, जिन्होंने एक कत्ल हुए बेटे के मां की बेबसी और गुस्से को बहुत अच्छे ढंग से सामने रखा है। इसके अलावा अक्षय खन्ना, श्रिया सरन और उनकी बेटी बनी इशिता दत्ता ने अपने रोल के साथ बहुत अच्छा न्याय किया है। अक्षय खन्ना ने आईजी के रोल को बहुत अच्छे से निभाया है। drishyam 2 एक बहुत ही बेहतरीन मूवी है जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी। आप सबको इसे एक बार ज़रूर देखना चाहिए। यह मूवी ख़त्म होते होते हमें एक और सस्पेंस में डाल के जाती है, जिससे हमें पता चलता है कि आने वाले सालों में हमें दृश्यम थ्री भी देखने को मिलेगा।